जन्वरी और फरवरी में जन्मे बच्चे बहुत ही बुद्धिमान होते हैं. ये अपने आप पर यकीन रखते हैं और बच्चपन से ही अपने जीवन की डोरपने हाथों में ले लेते हैं. ये स्वयम के मालिक होते हैं और अपने जीवन में नई बुलंदियों को हासिल करते ह ऐसे बच्चों के माता-पिता बढ़े ही भाग्यशाली होते हैं, क्यूंकि ऐसे बच्चे अपने माता-पिता का नाम रौशन करते हैं, क्यूंकि उनके जन्म के समय ग्रह और नक्षत्र ऐसे भाव और खंड में रहते हैं, जो उन्हें इस प्रकार का फल प्रदान करते हैं. मार्च और अप्रेल में जन्मे बच्चे क्रोधी स्वाभाव के होते हैं ये बच्चे बात-बात पर गुस्सा करते हैं और अपने आपको सबसे ज्यादा श्रेष्ठ सिद्ध करने की कोशिश में लगे रहते हैं ये अपने भाग्य को बनाने को बनाने के लिए किसी का भी नुकसान करने से पीछे नहीं हटते यह लोग बहुत शक्तिशाली भी होते हैं यह अपने करियर को बनाने के लिए अन्याय का सहारा लेते हैं और उन्हें इस बात पर जरा भी अफसोस नहीं होता क्योंकि उनके जन्म के समय ग्रह और नक्षत्र ऐसे भाव और खंड में रहते हैं जो उन्हें इस प्रकार का फल प्रदान करते हैं मई और जून में जन्मे बच्चे भाग्यशाली नहीं होते ऐसे बच्चे दिल के साफ होते हैं और दूसरों की सहायता करने की कोशिस करते हैं लेकिन इनका भाग्य इनका साथ नहीं देता ये अकसर लोगों के द्वारा दिये जाने वाले धोखे का शिकार बनते हैं और व्यापार में इन्हें नुकसान उठाना पड़ता है क्योंकि उनके जन्म के समय ग्रह और नक्षत्र ऐसे भाव और खंड में रहते हैं जो उन्हें इस प्रकार का फल प्रदान करते हैं ये बच्चे अपना भविष्य स्वयम ही सुनिश्चित करते हैं चाहे इसके लिए उन्हें धर्म के मार्ग पर चलना पड़ड़े या अधर्म के मार्ग पर क्योंकि आम के पेड़ पर आम ही फल लगते हैं जुलाई और अगस्त के महीने में जन्मे बच्चे दयालू स्वभाव के होते हैं ये बहुत ही भाग्यशाली और सरल स्वभाव के होते हैं ये दूसरों की सहायता करते हैं और अपने माता-पिता की सेवा करने से कभी पीछे नहीं हटते इस महीने में जन्मे लोग दूसरों की नजरों में महान बनने का प्रयास करते हैं और अक्सर इन्हें सफलता भी मिलती है। लेकिन ईश्वर की कृपा इन पर हमेशा बनी रहती है। ये बहुत बुद्धिमान भी होते हैं। नवंबर और दिसंबर में जन्मे बच्चे अपने विचारों में स्थित होते हैं। ये दूसरों की भावनाओं को समझ पाने में सक्षम होते हैं और अपने विचार में स्थित होते हैं। ये अपने परिवार से अधिक देश भक्ती में समय बिताना पसंद करते हैं। ये दूसरों की मदद करने की कोशिश करते हैं। इनके जीवन में भी समस्याएं आती हैं, लेकिन दूसरों की मदद करने के अपने स्वाभाव के कारण ये बच जाते हैं. ये अपने माता-पिता की सेवा करते हैं और उनके आशीरवाद में विश्वास रखते हैं, क्योंकि उनके जन्म के समय ग्रह और नक्षत्र ऐसे भाव और खंड में रहते हैं, जो उन्हें इस प्रकार का फल प्रदान करते हैं.